नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sahi Gaadi चैनल पर। मैं हूं श्रृंगार और आज मैं आपको कुछ टिप्स देने के लिए आया हूं इस वीडियो में। मतलब मैं कुछ ऐसी चीज़ें बताना चाहता हूं ख़ास तौर पर बाइकर्स को जो कि मानसून में गाड़ी चलाते हैं। अब दोस्तों मानसून में होता ही है कि रोड ज़्यादा स्लिपरी होती हैं, काफ़ी जगह गड्ढे में पानी भरा हुआ होता है, आपको नहीं पता होता है वहाँ एक्चुअल कितना गहरा गड्ढा है। गाड़ी की servicing नहीं कराई होती है तो फिर चेन का टूटना आपको झेलना पड़ सकता है, गाड़ी ज़्यादा हीटअप हो सकती है। बहुत सारे कारण हैं जिसमें हमें ध्यान रखना है। ख़ास तौर पर जब मानसून का सीज़न आता है तो बहुत सारे पंगे आपके साथ हो सकते हैं। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना ज़रूरी है। तो चलिए इन चीज़ों पर बात करते हैं, क्या क्या चीज़ें अगर आप ये 4 5 6 चीज़ें जो मैं बताऊँगा उनमें ख़ासतौर पर ध्यान रखेंगे तो आपको 50% चांसेस, मैं कहूँगा 70% चांसेस कम हो जाते हैं गाड़ी के साथ कुछ गड़बड़ी होने के। फिर दोस्तों कुछ गड़बड़ी तो होने की होती है तो होनी होनी को कौन टाल सकता है। चलिए इन पर बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो फटाक से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही काफ़ी सारे ज्ञान के वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाते हैं। सबसे पहला जो आपको सजेशन देना चाहूँगा दोस्तों कि जब भी बारिश हो रही है या हो चुकी है और रोड ज़्यादा पानी से भरी हुई है, मतलब गीली रोड है, तो ऐसे समय पर ना गाड़ी थोड़ी सी स्लो चलाइए। आम समय में जितना चलते हैं आप 70-80 चलते होंगे, लेकिन अगर बारिश हुई हुई है तो थोड़ा सा धीरे चलाइए। हाँ, अगर आपके पास ऐसी कोई गाड़ी है जिसमें EBD है, ABS है, आजकल तो बाइक्स में आने लगा है, ABS आने लगा है, ABS तो मतलब कंपलसरी सा है, बट EBD आने लगा है और बहुत सारी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रही हैं कंपनीज। सो अगर आपके पास ये सब टेक्नोलॉजी वाली गाड़ी है तो आप थोड़ा और ज़्यादा फास्ट चल सकते हैं, लेकिन फिर भी नॉर्मल से थोड़ा कम चलना है। और अगर आपके पास एक ऐसी गाड़ी है जैसे मेरे पास है 150 cc, 125 cc या 100 cc, तो थोड़ा ट्राई कीजिए स्लो चलने का, क्योंकि बारिश के समय जब बारिश हो चुकी होती है, हो रही होती है, रोड्स पर पानी होता है और वो क्या रोड का जो है आपकी गाड़ी और रोड के बीच में ट्रैक्शन कम कर देता है, क्योंकि वो जो छोटे छोटे से गड्ढे होते हैं उन्हें फिलअप कर देता है और आपकी गाड़ी जो है वो रोड से थोड़ा सा उठकर चलती है। ऐसे समय पर अगर आप हल्का फुल्का भी टर्न लेते हैं या गाड़ी झुकाते हैं तो स्लिप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, और स्लिप होंगे तो हाँ, सूखी सड़क पर गिरेंगे तो जितना नुकसान होगा उससे थोड़ा कम नुकसान होगा, लेकिन नुकसान ज़रूर हो जाएगा। तो कोशिश कीजिए थोड़ा सा स्लो चलिए। आपको अगर आपकी गाड़ी के ऊपर पूरा भरोसा है तो भी मैं कहूँगा थोड़ा सा कम कीजिए ऐसे समय पर, क्योंकि चांसेस ज़्यादा होते हैं। दूसरी जो मैं आपको मदद करना चाहूँगा दोस्तों वो है कि आपके टायर्स और ब्रेक्स की कंडीशन कैसी है। अब आपके टायर्स दोस्तों, गाड़ी अगर 4-5 साल चल गई है, वैसे 4-5 साल से मैं इसे नहीं बताऊँगा, मैं बताऊँगा कितने किलोमीटर चली हुई है। अगर आपकी गाड़ी 20,000 30,000 किलोमीटर चल चुकी है और टायर्स नहीं चेंज करवाए हैं तो आपको ज़रूरत है बहुत ज़्यादा स्लो चलने की। ब्रेक्स भी मार रहे हैं तो धीरे धीरे मारिए, स्मूथली मारिए। टायर्स की अगर बात करें तो सबसे पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, हर एक गाड़ी में टायर की एक लिमिट होती है, एक एज होती है, एक टाइम के हिसाब से भी होती है। वैसे हम लोग टाइम के हिसाब से तो उतना कम नहीं चलाते हैं, अगर बाइक की बात करें ज़्यादा ही चलती है गाड़ी, 20,000 30,000 किलोमीटर अगर चल चुकी है तो या तो उन्हें चेंज करवा लीजिए अगर अभी भी हैं और थोड़ी कंडीशन आपको लग रही है कि यार और 10,000 खींच लेगा तो फिर थोड़ा स्लो चलिए। अगर तेज़ चलेंगे तो क्योंकि उसके जो ट्रेड्स है वो ख़राब हो चुके होंगे या काफ़ी हद तक टायर घिस चुका होगा, प्रॉब्लम आपको ज़रूर बन जाएगी और गाड़ी स्लिप होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। बरसात का समय है, पानी है रोड पर, तो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है। अब दोस्तों बात आती है ब्रेक्स की। तो देखिए दो तरीके के ब्रेक्स होते हैं बाइक्स में ज़्यादातर, एक तो या तो ड्रम ब्रेक्स होंगे या तो फिर डिस्क ब्रेक्स होंगे। पुरानी गाड़ियों में ड्रम ब्रेक्स आते हैं, नई जितनी गाड़ियाँ आ रही हैं जिसमें आप 150 सीसी 180 सीसी तक जाते हैं तो आपको दोनों डिस्क ब्रेक मिल सकते हैं। ज़्यादातर गाड़ियों में फ्रंट डिस्क ब्रेक मिलता है, पीछे ड्रम ब्रेक्स है। ध्यान में रखने वाली बात यह है कि अगर आपकी गाड़ी में ड्रम ब्रेक्स है तो बरसात के समय में उनका प्रॉपर जो है एक servicing करा लीजिए। जब भी आप servicing पर दे रहे हैं गाड़ी बरसात से पहले, बारिश से पहले, एक बार उन्हें अपनी कंपनी को कह दीजिए, सर्विस सेंटर को कह दीजिए कि यार ब्रेक्स का ध्यान रख लीजिए। हो सकता है दोस्तों कि ब्रेक के ड्रम में थोड़ा बहुत भी पानी अगर चला गया बारिश के समय ना, तो वो चिपकने लगते हैं। मेरे पास जो पुरानी गाड़ी थी या मेरे फ्रेंड की एक्चुअली गाड़ी थी, उसमें मैंने ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा झेली है। उसके फ्रंट ब्रेक जो कि ड्रम ब्रेक था उसमें नमी आ जाती थी और फिर ना वो चिपक जाता था। मतलब आपने ब्रेक लगाया, पहले तो 2-3 सेकंड वो लगेगा नहीं, और जैसे लगेगा तो वो टायर को हिलने भी नहीं देगा बिल्कुल। मतलब 40 की स्पीड पर भी ब्रेक मारोगे तो टायर एकदम खड़ा हो जाएगा, वो कुछ भी नहीं करेगा, आप घसीटते हुए चले जाओगे। तो ये चीज़ बरसात के समय में ज़्यादा हो सकती है। तो आपको जब भी servicing करा रहे हैं इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ब्रेक्स चिपके ना आपके। ड्रम ब्रेक्स है तो ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत है, डिस्क ब्रेक है उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन डिस्क ब्रेक में एक बार मेरे साथ बस हुआ है कि servicing के बाद में थोड़े ज़्यादा वो स्मूथ हो गए, मतलब ब्रेक लग नहीं रहे हैं, ज़्यादा डिस्टेंस तक जा रहे हैं। तो पता चला था कि उस पर उन्होंने क्या ग्रीसिंग वगैरह कर दी। एक्चुअली ग्रीसिंग नहीं, गाड़ी के ऊपर कुछ पॉलिश करी थी, वही पॉलिश लगा दी। तो ये भी चीज़ का ध्यान रखिए कि ब्रेक्स प्रॉपर हो, ना ज़्यादा टाइट हो जाए ना ज़्यादा मतलब ज़्यादा ही लूज़ हो जाए। टाइट होंगे ज़्यादा ही और आपको नहीं पता होगा और बारिश में आपने चला ली गाड़ी, ब्रेक लगा दिए, तो क्योंकि टायर जल्दी रुकेगा, टायर लॉक होगा और आप स्लिप हो सकते हैं। तो ब्रेक्स का भी ध्यान रखें। तीसरी दोस्तों चीज़ें जो मुझे ड्राइविंग स्कूल में पता चली, एक्चुअली इससे पहले मैं भी ये चीज़ नहीं मानता था और मैं भी बिल्कुल गड्ढे खुदाया करता था। बारिश के समय में जो गड्ढे होते हैं ना, छोटे छोटे गड्ढे आपने देखे होंगे, उनको हम कुदाते हैं, हम उनमें से गाड़ी डालते हैं। अब जब मैं ड्राइविंग स्कूल गया तो मुझे ये चीज़ बताई गई थी कि यार ये गड्ढों में गाड़ी नहीं डालनी चाहिए। हमने बोला भाई क्यों नहीं डालनी चाहिए, डाल देते हैं, गाड़ी निकल जाती, कोई इतना डर की बात नहीं है। बट एक्चुअली दोस्तों कभी कभी हमें नहीं पता होता है उन गड्ढों की डेप्थ कितनी है। अब हो सकता है वो गड्ढा पुराना हो, आपको पता हो कि छोटा ही गड्ढा है, या फिर हो सकता है कि बरसात के बाद उसमें कुछ बड़ा चेंज आया हो, आप नहीं बता सकते ना, पानी गंदा होता है कि उसकी डेप्थ कितनी है। अब कई बार ऐसा होता है कि हम लोग गाड़ी डालते हैं और पता चलता है कि वो गड्ढा काफ़ी बड़ा है और हमारी गाड़ी वहाँ फंस जाती है। मेरे साथ हो चुका है, इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो कोशिश कीजिए कि यार गड्ढे वगैरह है, गाड़ी निकल सकती है तो ही निकालिए, नहीं निकल सकती है, गड्ढा दिख रहा है कि भाई इसका डेप्थ कितना होगा नहीं पता है, ज़्यादा पानी भरा हुआ है, रुक जाओ, क्लियर होने में ज़्यादा समय नहीं लगता। बरसात रुक गई है तो, अगर बरसात चालू है तो फिर जाने का मतलब ही नहीं है, थोड़ा सा शेल्टर ले लो कहीं पर। तो गड्ढों में गाड़ियाँ नहीं डालनी है।
आप बहुत ज़्यादा श्योर हो या फिर कोई दूसरी गाड़ी, कोई दूसरा इंसान उस पर से निकल गया है और आपको पता चल गया, एक श्योरिटी आ गई कि भाई ये गड्ढा कुदाया जा सकता है, तो फिर आप जा सकते हैं आगे। अगली चीज़ दोस्तों जो कि होती है चैन से संबंधित। आपकी गाड़ी की जो चैन है उसमें ऑयलिंग बरसात से पहले करानी ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो सूखी हुई है, बहुत बार हम करते हैं कि servicing नहीं कराते हैं, 4-4 महीने 6-6 महीने गाड़ी 10,000 चल जाती है, 12,000 चल जाती है, सिर्फ ऑयल डला लेते हैं गाड़ी के इंजन में, लेकिन चेन को भूल जाते हैं। और ऐसे समय पर दोस्तों जब चेन में बहुत कम ऑयल होता है तो चेन सूखने लगती है, और जब सूख जाएगी आप समझिए उस समय वो एक मेटल पार्ट है, ऑयल नहीं लगाया है आपने उसमें बहुत समय से, और जब बरसात हुई तो उस पर पानी ज़रूर लगेगा। वो वाटरप्रूफ तो होता नहीं है आपका चेन कवर, तो पानी जब चेन पर लग जाएगा तो समझ सकते हैं वहाँ जंग आ जाएगा, और जंग आने की वजह से चेन टूट सकती है, और टूट जाएगी तो आपको बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी, क्योंकि उसके अलावा कोई आपके पास उपाय नहीं होगा गाड़ी को धकेलने के अलावा। आप सिर्फ गाड़ी पर धकेल कर ले जाएंगे जहाँ तक भी ले जाना है, मैकेनिक के पास तक ले जाना है। तो कोशिश कीजिए बरसात के समय में उसको अच्छे से लुब्रिकेटेड रखिए, चैन को अच्छे से लुब्रिकेटेड रखिए, वरना आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती है। और चेन जो होती है दोस्तों, आप किसी भी सर्विस सेंटर पर लेके जाएंगे चेन में ऑयलिंग ज़रूर की जाती है। अगर आपने काफ़ी लंबे समय से servicing नहीं कराई है गाड़ी की और बारिश का मौसम आने वाला है या बारिश आपको समझ में आ रही हो सकती है, तो एक बार किसी भी दुकान पर जाकर के 5 रुपये दे करके चेन में ऑयल डलवा लीजिए। हालांकि 5 रुपये में कोई डालेगा नहीं, 20-30 रुपये फिर भी डलवा लीजिए यार। एक दोस्तों मैं जब भी ड्राइविंग के बारे में कुछ टिप्स देता हूँ तो मैं एक चीज़ ज़रूर बोलता हूँ कि यार सामने वाली गाड़ी से 2 सेकंड का डिस्टेंस रखना चाहिए, लेकिन बरसात के मौसम में ये जो है डिस्टेंस थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, लगभग 3 से 4 सेकंड का रखिए, क्योंकि सामने वाली गाड़ी अगर 4 व्हीलर है तो उसके पास 4 टायर है, ABS है, EBD है, उसका ब्रेकिंग डिस्टेंस उतना ही रहने वाला है जितना पहले था, ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम है, तो यानी कि नॉर्मल डिस्टेंस जो वो तय करती है ब्रेक लगाने के बाद वो थोड़ा बहुत ही चेंज होगा क्योंकि बारिश है। बट आपकी गाड़ी जिसमें ABS नहीं है, EBD नहीं है, कुछ भी नहीं है, उसका डिस्टेंस लगभग 25% से बढ़ेगा। ब्रेकिंग डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ, मतलब अभी तक गाड़ी अगर ब्रेक लगाने के बाद 25 मीटर पे रुकती थी तो अभी वो 20 मीटर, अभी वो लगभग 35 मीटर तक में रुकेगी। तो कोशिश कीजिए कि सामने वाली गाड़ी से डिस्टेंस रखिए, वरना आपकी गाड़ी सामने वाली गाड़ी को ठोक देगी। बरसात के मौसम में ब्रेक लगाना थोड़ा ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसके बाद आखिरी टिप ये देना चाहूँगा दोस्तों कि आप अगर गाड़ी बरसात के मौसम में चला रहे हैं तो सडन एक्सेलरेशन को और सडन ब्रेकिंग को अवॉइड कीजिए, क्योंकि आपकी गाड़ी और रोड के बीच में ट्रैक्शन नहीं है। सडन एक्सेलरेशन करेंगे तो ये हो सकता है कि गाड़ी स्पीड से वहीं पर टायर जो है घूमने लग जाएगा, जगह पर घूमेगा, और अगर वो थोड़ा भी एंगल ले लेता है तो आपकी गाड़ी फिसल जाएगी, तुरंत ही आप गिर जाएंगे, जगह पर गिर जाएंगे। नुकसान आपको कम होगा क्योंकि आप तो खड़े रह जाएंगे, लेकिन गाड़ी को ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। वैसे ही अगर आप सडन ब्रेकिंग करते हैं तो टायर लॉक होने की सिचुएशन ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि गाड़ी और रोड के बीच में ट्रैक्शन कम है। अब ब्रेक आपने लगा दिया तो टायर को नहीं पता है वो कितनी स्पीड में है, ABS नहीं है आपकी गाड़ी में तो लॉक हो जाएगा। ABS है तो भी कोशिश कीजिए कि थोड़ा सा डिस्टेंस, थोड़ा सा सडन ब्रेकिंग को कम कीजिए। तो ये दोस्तों कुछ टिप्स अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, और कमेंट सेक्शन में बताइए इसके अलावा भी कुछ आप क्या सहूलियत बरतना पसंद करेंगे बरसात के मौसम में। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।